नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राम राम साहब, स्वागत है सभी का Rishi Sir YouTube चैनल पे। और हम स्प्रिंग बोर्ड एकेडमी का test paper RS foundation के लिए हमने C4 और B15 के लिए टेस्ट पेपर बनाया था और इसमें टोटल 75 क्वेश्चन दिए थे आरएस के लिए और इसमें से 25 तक का हम सॉल्यूशन कर चुके हैं। आज 25 के बाद 26 नंबर से हम शुरुआत कर रहे हैं। पूरी क्लास देखिएगा। ये 26 नंबर का एग्जाम्पल था, how many triangles are there in given figure. इस आकृति में ट्राइंगल हमें काउंट करने थे, त्रिभुज कितने। बहुत बेहतरीन आकृति है, एग्जाम में आई हुई आकृति है और हमें त्रिभुज गिनने हैं कितने हैं, क्या तरीका रहेगा ट्राइंगल काउंट करने का, वो हम सीखते हैं। ठीक है, पूरी क्लास देखें। सबसे पहले इसके अंदर जो हमें फिगर दिखाई दे रहा है, इसके अंदर एक तो ये दिखाई दे रहा है, देखो सही है, ये डिजाइन इसके अंदर दिखाई दे रही है, ये ट्राइंगल है, एक लाइन ऐसे, एक लाइन ऐसे, एक लाइन ऐसे। सबसे पहले इस वाली आकृति में मुझे त्रिभुज देखने हैं कितने हैं, तो इसी को मैं गिनना <clears throat> शुरू करूंगा। सबसे पहले सबसे पहले यहाँ तीन का सेट है, ये भी तीन का सेट है और ये भी तीन का सेट है। नौ तो सीधे दिखाई दे रहे हैं इसमें, ठीक है। नौ के बाद में ये बीच की लाइन, आधे हिस्से का त्रिभुज दस, आधे हिस्से का त्रिभुज ग्यारह, ग्यारह हो चुके हैं, देख लीजिए। ग्यारह के बाद में इस लाइन की बात करें, यहां से यहां तक आधा हिस्सा तेरह, आधा हिस्सा चौदह, इस लाइन से देखिएगा पंद्रह, सोलह, ठीक है भाई। दोबारा देखो फिर से, तीन और तीन छह और तीन नौ, नौ के बाद बीच की लाइन दस, ग्यारह, इस लाइन से बारह, तेरह, इस लाइन से चौदह, पंद्रह और कंप्लीट सोलह। तो इस आकृति में त्रिभुज अभी तक कितने आए हैं, सोलह आए हैं। अब इसके अंदर अगर देखा जाए तो एक लाइन देखो ऐसे और एक लाइन ऐसे, यानी मैं इसमें लाइन बना देता हूं, ध्यान दीजिएगा सभी, इसके अंदर लाइन बना देता हूं मैं। देखो एक लाइन तो इसके अंदर ऐसे दी है, ये है ना, और एक लाइन देखो इसके अंदर ऐसे दी है, तो इसका मतलब ये तीन का सेट आया एक्स्ट्रा, ये तीन का सेट आया एक्स्ट्रा। तीन और तीन कितने हो गए, छह। सोलह पहले थे, छह अब हुए। अभी तक कितने गिन पाए हैं आप, बाईस। बाईस के बाद में अब देखो इतने वाले हिस्से में जो त्रिभुज हैं वो कितने हैं, बाईस। बाईस के बाद में एक ये त्रिभुज है तेईस नंबर में और ये त्रिभुज है चौबीस नंबर में। पूरी आकृति में जो ट्रायंगल होंगे वो कितने होंगे साहब, चौबीस। करेक्ट आंसर चौबीस आएगा। पूरी क्लास ऐसे के ऐसे एक बार देख लीजिएगा। तो सही आंसर जो इसका आने वाला है वो कितना है, चौबीस। नेक्स्ट एग्जाम्पल ये था सत्ताईस में, इसमें भी ट्रायंगल काउंट करने थे कि ट्रायंगल कितने हैं। अगर इसकी मैं बात करता हूं तो इसके अंदर बेसिक छुपा हुआ है।
फर्स्ट नंबर का बेसिक ट्राइंगल के कॉर्नर से लाइन, मैंने कहा था नंबर लिखना है और सभी का टोटल करना है, ठीक है। कितने का सेट होता है हमेशा? दस का सेट होता है। कितने का सेट होता है? दस। इस आकृति में त्रिभुज कितने हैं? दस। ये डिजाइन देखो यहां से यहां तक दिखाई दे रही है मुझे, देखो, ठीक है। और यही जो आकृति ऊपर है यही आकृति नीचे दिखाई दे रही है। जो आकृति ऊपर है बिल्कुल वैसी ही आकृति हमको जो दिखाई दे रही है नीचे दिखाई दे रही है। One plus two plus three plus four कितने का सेट है? दस का। तो दस तो यहां से और दस यहां से, दस और दस कितने हो गए? बीस हो गए। बीस तो सीधे दिखाई दे रहे हैं। और बीस के बाद में ध्यान दीजिएगा ये तीन का सेट है, ये भी तीन का सेट है, ठीक है भाई। तीन तीन के ये हैं, ये सिंगल, ये सिंगल, अच्छा ये वाला तो पहले गिन लिया हमने, इसको अभी हटा देते हैं, पर ये वाला काउंट नहीं किया। एक तो ये सिंगल, ये सिंगल, ये सिंगल और ये सिंगल, इसको कहीं से भी नहीं गिना। चार ये हैं, तो तीन और तीन छः और चार दस, दस ये हो गए, है ना। पहले कितने थे? बीस, और दस अब हुए, कितने हो गए साहब? तीस। और तीस के बाद में अब कौन कौन से रह गए जो उनको कहीं से नहीं गिना, ध्यान दीजिएगा। एक तो ये कहीं से नहीं गिना, एक, दो, तीन और एक ये चार, तो तीस पहले चार अब, सभी का टोटल आंसर कितना आएगा? थर्टी फोर। तो आकृति में जो त्रिभुज आएंगे वो कितने आएंगे साहब? चौंतीस आएंगे। ऐसे होगा। पूरी क्लास देख लीजिए एक बार। और जिन्होंने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आपको <clears throat> ऑफलाइन पढ़ना है रीजनिंग तो मैं बता देता हूँ आपको, स्प्रिंग बोर्ड अकेडमी में I S R S की क्लासेस चलती हैं, वहाँ आप मेरी ऑफलाइन क्लासेज ले सकते हैं जयपुर में। उसके अलावा और जितने भी एग्जाम हैं उन सभी में उत्कर्ष क्लासेज में भी सेवाएं दे रहा हूँ मैं ऑफलाइन बैचेज में, वहाँ भी आके आप जयपुर में अगर क्लास लेना चाहते हैं तो आप वहाँ भी पढ़ सकते हैं। तो पूरी क्लास देख लीजिए, थर्टी फोर आंसर आएगा इसका। इसके बाद में ट्वेंटी एट नंबर है, ट्राइंगल काउंट करने हैं हमको कितने। सबसे पहले आप गिनिएगा कितना आंसर आ रहा है, उसके बाद फिर काउंट मैं कराऊंगा। ट्वेंटी एट नंबर, ठीक है भाई। तो त्रिभुज गिनिए कितने हैं। यहां पर अगर देखा जाए तो दो तो ये हैं, दो ये हैं, दो ये हैं और दो ये हैं, सही है साहब। आठ तो ये हो गए, ये नौ नंबर और ये दस नंबर। इसके अलावा और पूरी आकृति में कोई भी त्रिभुज नहीं है, तो आकृति में जो त्रिभुज आएंगे वो कितने आएंगे साहब? दस। तो ये तो बहुत आसान आकृति थी, पूरी क्लास देख लीजिए। परफेक्ट आंसर आएगा इसका कितना? टेन।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपके लिए, और सबसे पहले मैं देखना चाहता हूं आप में से कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं इसको। पूरी क्लास एक बार ट्राई करिएगा और उसके बाद सॉल्व फिर मैं करता हूं। तो एक बार पूरी क्लास <clears throat> करें सॉल्व। 29 नंबर, और 29 का परफेक्ट आंसर आप मुझे बताएंगे कितना आएगा, और एक बार कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं वो देखना चाहता हूं। 29 नंबर है, 29 नंबर का एग्जाम्पल है। इसको यहाँ पर देखो, ये इक्वेशन है और ये रिलेशन लिखे हुए हैं। लिखा है M plus B means A is father of B, A minus B means A is wife of B, A multiply B means A is daughter of B, और A, uh, divide B means A is son of B. तो यहाँ पर ये बेटा है, सन, बेटा, ठीक है। ये इक्वेशन है और इसमें एम जे से कैसे संबंधित है, मतलब, अ, हमेशा याद रखना जो भी चीज पहले लिखी है उसे पढ़ते हैं हम कौन, इसका मतलब एम कौन है जे का, ये पता करना है। चिन्हों को देखकर सारे रिश्ते हमेशा लेफ्ट में जाते हैं। तो यहां पर मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का है डॉटर, बेटी, प्लस, प्लस का मतलब है पिता, डिवाइड, डिवाइड का है बेटा, मिलाना किसको है एम और जे को, और अपने आप को कहां मानना है आपको एम पे मानना है, स्वयं खुद रिश्ते में लेके आ रहा हूं मैं, अपने आप को एम पे मानेंगे स्वयं। आपका बेटा, बेटा आज तक किस किस का हुआ है, माता पिता का हुआ है, ठीक है। आपके बेटे के पापा, अच्छा बेटे के पापा मतलब, अ, बेटे के पापा मतलब पति, तो ये फीमेल हो गई, औरत हो गई, ठीक है, क्योंकि बेटा है और बेटे के पापा हैं तो मतलब इसके पति होंगे। और पति की जो बेटी है वो एम की भी बेटी है, तो एम जे से किस प्रकार संबंधित है, एम जे की कौन है, माँ। तो करेक्ट आंसर जो आएगा वो सी ऑप्शन आएगा। तो पूरी क्लास देख लीजिए, तो ये आंसर आएगा इसका माँ। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके लिए ये थर्टी नंबर है। यहां पर कह रहा है चित्र को देखकर रुचा ने कहा, सीमा से पूछा, रुचा ने सीमा से पूछा यह चित्र किसका है, ठीक है। सीमा ने जवाब दिया, तो जवाब कौन दे रही है, सीमा। जो भी कहता है या जवाब देता है उसको हमेशा लेफ्ट में रखते हैं। जवाब दिया सीमा ने कि उसका बेटा मेरी बेटी का पिता है। अच्छा, तो चित्र की तरफ इशारा कर रही थी ये और कह रही थी, सीमा ने जवाब दिया कि उसका बेटा यानी चित्र का बेटा उसका बेटा मेरी बेटी का पिता है, मेरी बेटी का पिता है। ठीक है साहब, एरो हमेशा एक ही डायरेक्शन में करने पड़ते हैं, ये बात आप हमेशा याद रखना। ब्लड रिलेशन में एरो एक ही डायरेक्शन में करने हैं। यहां पर ये सही है, राइट हैंड पे जा रहा है, ये भी सही है, और ये बेटा है तो इसके ये या तो माँ हो सकती है या कौन हो सकते हैं साहब, पिता हो सकते हैं। ठीक है, तो यह चित्र किसका है, अपने आप को सीमा पे मान लीजिएगा और रिश्ते में ला रहा हूं मैं आपको। सीमा की बेटी का पापा, सीमा की बेटी का पापा सीमा के पति, और पति की माँ सास होगी, पिता होंगे तो ससुर होंगे। ठीक है साहब, तो यह चित्र किसका है, सीमा का है? नहीं है साहब सीमा का। सीमा की सास का है, बिल्कुल हो सकता है। सीमा की बहन का, सीमा की माता का। ऑप्शन को देखकर करेक्ट आंसर देके आओगे सीमा की सास का, सीमाज मदर इन लॉ। तो ऐसे आंसर आएगा इसका, देख लीजिए पूरी क्लास, करेक्ट आंसर आएगा बी ऑप्शन। और अगला एग्जाम्पल आपके लिए बोर्ड पे, ये थर्टी वन, थर्टी वन का नंबर का एग्जाम्पल है, पूरी क्लास पढ़िएगा क्या लिखा है, और इसके बाद फिर मैं सॉल्व करता हूं इसको। यहां पर कह रहा है कथन में छात्र एक ने छात्र दो से कहा, ठीक है, मुझे पढ़ने के लिए आपके नोट्स चाहिए। ठीक है, ये तो है स्टेटमेंट कथन। अब इसमें अजम्पशन क्या है कि छात्र दो ने नोट्स तैयार कर लिए हैं, बिल्कुल जभी तो एक नंबर वाले ने दो नंबर वाले से कॉपी मांगी है नोट्स की, तो पहली जो अजम्पशन है वो तो बिल्कुल सही है कथन को देखकर। सेकंड, छात्र एक उसकी समझ को सत्यापित करना चाहता है, ऐसा कहीं ऑप्शन में ऊपर कथन में कहीं लिखा नहीं है, तो सेकंड वाले को हम क्लियर नहीं कर सकते। यहां पर जो सही आएगा केवल फर्स्ट आएगा। ऑप्शन की बात करें तो आंसर ए आएगा। पूरी क्लास देख लीजिएगा, इस तरीके से सॉल्व होगा। करेक्ट आंसर जो आएगा इसका ए ऑप्शन आएगा। और अगला एग्जाम्पल मैं आपके लिए दे रहा हूं और देखता हूं कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं। ये, ये सेकंड नंबर का एग्जाम्पल है। यहां पर कह रहा है कथन एक्स ने वाई से कहा। अब देखिएगा साहब क्या कह रहा है, एक्स ने वाई से कहा कि मैं किशोरा अवस्था के मानसिक स्वास्थ्य पर सोशल मीडिया के प्रभाव पर शोध करना चाहता हूं। बात समझ लीजिए दोबारा, कथन में क्या कह रहा है कि मैं किशोरावस्था के मानसिक स्वास्थ्य पर सोशल मीडिया के प्रभाव पर शोध करना चाहता हूं। तो इससे अजम्पशन क्या लगेंगी, पूर्व धारणाएं क्या लगेंगी, सही गलत का फैसला हमको लेना है। पहला, किशोरावस्था के मानसिक स्वास्थ्य पर सोशल मीडिया के प्रभाव को मापा जा सकता है। बिल्कुल शोध करना चाहता है तो भाई साहब मापा जा सकता है, पहली लाइन बिल्कुल सही है।
इस तरह के शोध के लिए एक्स के पास कौशल और दक्षता है, बिल्कुल जभी तो ये चाहता है, तो दूसरी लाइन भी क्लियर है। तो यहाँ पर दोनों ही जो अजम्पशन है बिल्कुल राइट है, सही है। और ऑप्शन की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर भी अपना जो आंसर आएगा, दोनों पूर्वधारणाएं अंतर्निहित हैं, मतलब सही है। करेक्ट आंसर ए ऑप्शन देके आएंगे, पूरी क्लास देख लीजिएगा। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा ए ऑप्शन। थर्टी कौन सा नंबर है ये, टू, थर्टी टू नंबर है। और थर्टी थ्री की अगर बात करते हैं हम तो थर्टी थ्री में देखिए ये थर्टी थ्री नंबर का एग्जाम्पल है, इसको सॉल्व करते हैं। यहां पर स्टेटमेंट में कह रहा है कि कुछ प्रसिद्ध पर्यटक स्थल के फुटपाथ भिखारियों से भरे हुए हैं। कुछ की बात कर रहा है, ठीक है, कुछ जो हैं वो भिखारियों से भरे हुए हैं। अब पहला, पुलिस की मदद से इन भिखारियों को भगा देना चाहिए। बिल्कुल, भिखारियों के लिए रैन बसेरा या अलग व्यवस्थाएं गवर्नमेंट करती है, वहीं भिखारी रुक सकते हैं, तो उनके लिए अलग व्यवस्था गवर्नमेंट करती है। तो जाहिर सी बात है पुलिस का अधिकार है कि अपने जहाँ के शहर है वहाँ पे सारी चीज़ों को व्यवस्थित तरीके से ढंग से अरेंज करें, तो ये बात बिल्कुल सही है। सेकंड, सरकार को भिखारियों के पुनर्वास और उनके जीवन स्तर को सुधारने के लिए विचार करना चाहिए। बिल्कुल गवर्नमेंट का काम गवर्नमेंट करना चाहिए, पुलिस का काम पुलिस कर रही है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। यहाँ तो दोनों ही बातें जो हैं वो बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन की बात करें तो इसका भी आंसर कौन सा ऑप्शन आएगा, ए ऑप्शन आएगा। पूरी क्लास देख लीजिए, दोनों ही बातें जो हैं वो सही हैं। अब देखिए ये है अपना थर्टी फोर नंबर का एग्जाम्पल। यहां पर कह रहा है एंटीबायोटिक टैबलेट का उपयोग, ये आंत है, आंत, ठीक है भाई, आंत के जीवाणुओं को अस्थिर कर देता है एंटीबायोटिक, ठीक है। अब आंत में लाभकारी जीवाणु होते हैं, बिल्कुल जब भी तो स्थिर कर देता है, तो पहली बात तो सही है। सेकंड, आंत का स्वस्थ होना शरीर के स्वस्थ होने के लिए सबसे आवश्यक है। कहीं भी कथन में ऐसा नहीं लिखा, कथन से रिलेटेड नहीं है, इसलिए सेकंड वाला क्या माना जाएगा, गलत। तो सही कौन सा है इसमें, केवल फर्स्ट ऑप्शन की हम वही बात करें तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। पूरी क्लास देख लीजिए एक बार। तो सही आंसर जो आएगा वो इसका कौन सा ऑप्शन आएगा, सी ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके लिए आ रहा है, ये 35 नंबर है। अब पूरी क्लास 35 को देखते हैं। यहां पर ये आर्गुमेंट वाला एग्जाम्पल है। इसकी अगर बात करें, कथन में क्या कह रहा है, क्या बच्चों को माता-पिता के बुजुर्ग होने पर उनकी देखभाल करने के लिए कानूनी रूप से जिम्मेदार बनाया जा सकता है? ये प्रश्न पूछ रहा है। मतलब बूढ़े जो माँ-बाप हैं, बच्चों को माता-पिता के बुजुर्ग होने पर उनकी देखभाल करने के लिए कानूनी रूप से जिम्मेदार बनाया जा सकता है। मतलब कि हाँ, कि आपको ही सेवा करनी है, हालांकि करनी चाहिए, अच्छी बात है, माता-पिता हैं और वो बच्चों पे ही डिपेंड है और हम सभी को माता-पिता की सेवा करनी चाहिए, ये हमारा कर्तव्य है, पर कानूनी रूप से नहीं है, कर्तव्य है, करना चाहिए। ठीक है। पहला, हाँ, इस तरह के मामले को कानूनी रूप से ही सुलझाया जा सकता है। बताओ भाई, कानूनी रूप से ही सुलझाया जा सकता है इस तरह के मामले को, या और कोई भी तरीका है? बिल्कुल, अगर हम बात करें कि कानूनी रूप से सुलझाया जा सकता है तो बिल्कुल भाई साहब कानूनी रूप से सुलझाया जा सकता है। माता पिता का अधिकार होता है बच्चों पर। बच्चा माता पिता जब बुजुर्ग हो जाते हैं तो उनको ऐसे बेसहारा नहीं छोड़ सकते, उनका भी अधिकार है। जब बच्चे होते हैं तो माता पिता उनके लिए अपनी पूरी जिंदगी उनके ऊपर कुर्बान करते हैं। तो यहां पर पहली बात बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है, हाँ, केवल इसी के द्वारा गरीब माता पिता को कुछ आराम मिल सकता है। भाई साहब ये बात भी बिल्कुल सही है, दोनों बातें यहां पर बिल्कुल सही है कथन को देखकर। तो यहां पर आंसर जो आना चाहिए, दोनों तर्क क्या हैं, मजबूत हैं। करेक्ट आंसर जो आएगा वो डी ऑप्शन आएगा। पूरी क्लास देख लीजिएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल की अगर बात करता हूं तो देखिए, कथन में कह रहा है क्या कलम तलवार से अधिक ताकतवर है? कलम तलवार से भी अधिक ताकतवर है, ये पूछ रहा है आपसे। देखते हैं। पहला, हाँ, लेखक व्यक्ति की सोच को प्रभावित करता है। बिल्कुल साहब, पहली बात बिल्कुल सही है। ठीक है। सेकंड, नहीं, कोई भी व्यक्ति शारीरिक बल के आधार पर सब कुछ जीत सकता है। गलत। सही कौन सा है? केवल फर्स्ट ऑप्शन की बात अगर हम करते हैं तो केवल फर्स्ट वाला जो तर्क है वो मजबूत है। तो यहां पर आएगा केवल फर्स्ट तर्क मजबूत है। और एक Reasoning Rishi Sir नाम से एप्लीकेशन बनाई है मैंने, और जिन्होंने अभी तक एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है वो आज ही Reasoning Rishi Sir नाम से एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड करें, और उसमें free test paper, free study material और बहुत सारे वीडियो उसमें मैंने फ्री प्रोवाइड किए, उनको आप देखें और बहुत ज़्यादा फायदा आपको उनसे मिलने वाला है। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके लिए, पूरी क्लास पढ़िएगा एक बार। अगला एग्जाम्पल है और मैं देखना चाहता हूं कितने लोग सही आंसर देंगे इसका। पूरी क्लास पढ़िएगा।
यहां पर कह रहा है कि आनंद कॉलोनी में कल दोपहर 12 बजे के पश्चात बिजली की आपूर्ति मरम्मत का कार्य शुरू किए जाने के कारण तीन घंटे के लिए बंद रहेंगी। क्या बंद रहेगी साहब? बिजली। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। आनंद कॉलोनी के निवासी अपने बिजली के उपकरण कल दोपहर 12 बजे से पहले प्रयोग कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है ये, है ना, पहली बात बिल्कुल सही है। आनंद कॉलोनी के निवासियों को बिजली के मितव्ययतापूर्ण उपयोग करने के लिए प्रशिक्षण की आवश्यकता है। नहीं, प्रशिक्षण की आवश्यकता है ऐसी नहीं, गलत। सही कौन सा है? केवल फर्स्ट, केवल फर्स्ट वाला जो है वो बिल्कुल सही है। पूरी क्लास देख लीजिए एक बार, और नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके लिए दे रहा हूं मैं, और कितने लोग सही आंसर देंगे वो देखना चाहते हैं। थर्टी एट, पूरी क्लास पढ़ें क्या लिखा है। यहां पर कह रहा है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने बहुत सी कविताएं लिखी। अच्छा, प्रत्येक कवि को सौंदर्य परक ज्ञान होता है। सौंदर्य शास्त्र मूल्य मूल्याश्रित अध्ययन का एक भाग है। ठीक है, अब इससे निष्कर्ष क्या लगेगा? रविंद्रनाथ टैगोर ने विभिन्न मूल्याश्रित अध्ययन किए हैं। तो पहली बात तो बिल्कुल क्या है साहब, इसमें सही है। पहली बात जो है वो बिल्कुल सही है। और सेकंड वाले की बात करें, उन्होंने तर्कशास्त्र और नीति शास्त्र का उधार अपनाया। ये कहीं तर्कशास्त्र नीति शास्त्र के बारे में कोई बात लिखी है क्या यार? नहीं। तो सही कौन सा है? केवल फर्स्ट ऑप्शन की अगर बात करते हैं तो केवल फर्स्ट वाला जो आंसर है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके लिए, ये इक्वेशन है और इक्वेशन में कह रहा है कुछ समीकरण हम एक निश्चित पद्धति से हल कर सकते हैं और इस आधार पर बिना हल हुए प्रश्न का सही उत्तर दीजिए। ये इक्वेशन होती है साहब, और इस इक्वेशन में कुछ ना कुछ पैटर्न फॉलो करता है, कैलकुलेशन से सॉल्व होते हैं। जो क्रम पहले में है वही दूसरे में, वही तीसरे में, वही चौथे में काम में आएगा। ऑप्शन के हिसाब से हमें देखना पड़ता है कि कैसे आ सकता है। नौ और सात से बत्तीस चाहिए, कैसे ला सकते हैं वो हमें देखना है। तो पूरी क्लास देखिएगा। नाइन का स्क्वायर एटी वन, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन माइनस कर दिया जाए तो कितना आ जाएगा साहब? थर्टी टू ऐसे ही इसमें, ऐसे ही इसमें और ऐसे ही इसमें, तो मतलब नाइनटीन का स्क्वायर थ्री सिक्सटी वन, इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन माइनस किया जाए तो आंसर आएगा टू फोर्टी। तो करेक्ट आंसर इसका टू फोर्टी आएगा। पूरी क्लास देख लीजिएगा, इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है वो सॉल्व होगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल की यहाँ बात करते हैं। अब पूरी क्लास देखिएगा, ये फोर्टी नंबर का एग्जाम्पल है और इसमें three divide five equal to five, four divide seven equal to eight, divide seven equal to six और नाइन डिवाइड सिक्स का मान कितना होगा, ये हमें पता करना है। निश्चित क्रम चलता है, कैलकुलेशन पे आधारित है, वो हमें देखना पड़ता है। जिन्होंने वीडियो लाइक नहीं किया है प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। यहाँ पर अगर देखा जाए तो पूरी क्लास देखना, तीन का गुणा पाँच से किया तो भाई साहब पंद्रह आ रहा है, चार का सात से गुणा किया तो अट्ठाईस आ रहा है, आठ का सात से गुणा किया तो छप्पन आ रहा है और नौ का छः से गुणा किया तो कितना आएगा, चौवन आएगा। अब जरा ध्यान से देखिएगा, आखिरी आखिरी वाले अंक को लिख रहा है, यहाँ पर फाइव लिखा हुआ है, पंद्रह में से ट्वेंटी एट आ रहा है तो यहाँ पर एट लिख रहा है, फिफ्टी सिक्स आ रहा है तो यहाँ सिक्स लिख रहा है, और हमें कितना लिखना चाहिए साहब, फोर। तो मल्टीप्लाई करना है और लास्ट में जो डिजिट है ना उसको लिख रहा है। तो ऑप्शन की बात करें तो करेक्ट आंसर जो है वो कौन सा ऑप्शन आएगा, ए ऑप्शन आएगा। ऐसे होगा, पूरी क्लास देख लीजिए एक बार, एक बार पूरी क्लास देख लीजिएगा, इस तरीके से ये सॉल्व होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है फोर्टी वन। यहां पर हॉस्पिटल को ये लिखा जाता है, पोस्टल को क्या लिखा जाएगा ये कह रहा है। ये सारे के सारे अक्षर ऊपर मौजूद हैं क्या? जब सारे अक्षर ऊपर मौजूद होते हैं तो कोड के अनुसार लेने पड़ते हैं, ठीक है। पी का अगर कोड देखा जाए तो पी जो है वो फिफ्थ फोर्थ नंबर पे है, तो पी का कोड है सेवन, तो यहाँ पी का कोड सेवन लिख देता हूँ मैं। ओ जो है वो सेकंड नंबर पे है तो कोड है टू, एस थर्ड नंबर पे कोड है साहब फाइव, टी आखिरी से थर्ड नंबर पे, आखिरी से थर्ड नंबर पे सिक्स आएगा, A A L, A A L T A L यानी वन एट, आंसर आएगा seventy two fifty six eighteen, seventy two fifty six eighteen, seventy two fifty six eighteen, यानी करेक्ट आंसर बी ऑप्शन आना चाहिए। तो पूरी क्लास देख लो एक बार, इसका सही आंसर आएगा बी ऑप्शन। ऐसे होगा, कोडिंग डिकोडिंग है। और नेक्स्ट एग्जांपल अपनी आंखों के सामने है फोर्टी टू, यहां पर बी को कह रहा है टू, मैट का है थर्टी फोर, कैसे आया? Thirteen plus one plus twenty, सही है साहब। इसका टोटल पूछा है ten plus fifteen plus seven plus twelve plus five plus twenty four, सभी का टोटल किया जाए तो आंसर कितना आएगा? सेवेंटी थ्री। पूरी क्लास देख लीजिए, ऐसे होगा ये। तो अक्षर के ऊपर नंबर लिखना है और सभी का टोटल करना है। ए का कोड ये है, बी का, डी का, ई का, जी का, एच का, के का, एक एल का, एम का, एन का, ओ का, एस का, ये सारे कोड दिए हुए हैं। तो इसका जो मान है वो कितना आएगा? तो ये देखिए भैया, एच का कोड है सबसे पहले, ये ऐसे है तो ये ओ का कोड है ना, ये जो है ना ये एम का कोड है भाई साहब, और ये जो है ना ये ए का कोड है, ये जो है ना वो जी का कोड है, और ये जो है वो किसका कोड है? ई का। ये कोड के हिसाब से होगा, करेक्ट आंसर बी ऑप्शन आएगा। पूरी क्लास देख लीजिएगा एक बार, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट एग्जाम्पल ये है साहब, यहां पर इसका कोड ये है, कितने अक्षर हैं टोटल? छह, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है साहब। और आपसे जो कोड पूछा गया है इसका कोड ये है, तीन और दो पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। आपसे कोड इसका पूछा गया है। सी का कोड अगर हम बात करते हैं तो सी का जो कोड है आखिरी से थर्ड नंबर पे, आखिरी से थर्ड नंबर पे अगर बात करते हैं तो क्या है साहब? बराबर है, ठीक है। और एल की अगर बात करते हैं हम, एल, एल की बात करते हैं तो पहले में एल है, आखिरी में सेवन, ठीक है, दिखाई दे रहा है। उसके बाद में आई का जो कोड है ना, आई का, आई का सेवन से पहले यानी ये वाला, ठीक है, ये। और भाई साहब पी का जो कोड है ना वो स्टार्टिंग में क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन की बात करें, सही आंसर कोड के अकॉर्डिंग डी ऑप्शन आएगा। ऐसे हो रहा है ये, पूरी क्लास देख लीजिएगा, ठीक है।
अगला एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं, पढ़िए और कोड के अनुसार आप इसका आंसर बताएंगे। 45 का कितना आएगा, जैसे अभी कराया था बिल्कुल वैसे ही होगा ये। आई का कोड are है, एन का ए है, है ना, नहीं आर का आई है, यू का एन है, ठीक है, यहां लिख देता हूं, ठीक है साहब। अब इसका कोड पूछा है आपसे, इसका कोड क्या होगा, सॉल्व कर सकते हैं क्या? बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं। आर का कोड भाई साहब आई ले रहा है यहाँ, आई, यू का कोड क्या ले रहा है देखो एन, एस का कोड देखिएगा आप डब्लू, दो बार है एस, आई का कोड क्या है देखना आखिरी में के, और ए का कोड क्या है देखना एक बार एक्स। ऑप्शन की बात करें I N W W K X, option C correct answer जो आएगा इसका कोड के अनुसार सी ऑप्शन आएगा। पूरी क्लास देख लेना एक बार। ये नंबर था अपना 45 और अगला एग्जाम्पल 46 की तरफ आगे बढ़ रहे हैं हम, पूरी क्लास देख लें। ये 46 नंबर है, ठीक है। क्या लिखा है सुने, आपसे कह रहा है यदि घड़ी को टेलीविजन, टेलीविजन को रेडियो, रेडियो को चूल्हा, चूल्हे को चक्की, चक्की को प्रेस कहते हैं तो औरत सिकाई किस पर करेगी? सिकाई भाई साहब चूल्हे पर होती है, है ना। और यार चूल्हे को क्या कहा जा रहा है? चक्की। तो औरत सिकाई किस पे करेगी साहब? चक्की पे करेगी। करेक्ट आंसर आएगा सी ऑप्शन। पूरी क्लास देख लें, इस तरीके से सॉल्व होगा ये। औरत जो सिकाई करेगी वो किस पे करेगी साहब? चक्की पे करेगी, ठीक है। और किसी भी सिकाई कर सकती है क्या औरत? नहीं कर सकती, चक्की पे ही करेगी। अगला एग्जाम्पल है ये कोडिंग डिकोडिंग पहला टाइप। बी का उल्टा बॉय, बाई, बाई का नंबर 25 पे आता है, जानते हो ना आप। ई का इवनिंग, आजा, जीटी, ऐसे इसमें Indian railway, father uncle, Honey Singh, GT, उसी क्रम में आंसर पूछा है तो भाई साहब बी का होगा बॉय 25, यू का एफ फादर अंकल, आर का टी, नहीं आर का क्या आएगा इंडियन रेलवे, आई, एस का हनी सिंह, टी का G T twenty five six nine और six nine eight seven, twenty five six nine eight seven, यानी करेक्ट आंसर आएगा डी ऑप्शन। ऐसे सॉल्व होगा ये। पूरी क्लास देख लो एक बार, डी आंसर करेक्ट आंसर है इसका। और अगला एग्जाम्पल आपके लिए है, पूरी क्लास ट्राई करिए एक बार, और मैं देखना चाहता हूं कितने लोग सही आंसर देंगे आप में से। ट्राई करिए सभी। यहां पर कॉमन देख के कोड निकालना है, और इसका मतलब ये है, और इसका मतलब ये है, और इसका मतलब भाई साहब ये है, तो आर का कोड पूछा है आपसे, है ना। तो यार आर जो है ना वो इसमें दिखाई दे रहा है मुझे फर्स्ट वाले में, ठीक है भाई, फर्स्ट वाले में दिखाई दे रहा है। पहले तो कॉमन को काटते हैं इसमें, सबसे पहला काम। पहले और दूसरे में कितना कॉमन है, फाइव, और फर्स्ट और सेकंड में अगर बात करें तो books are old, old common है, ठीक है। अब इसके बाद में फर्स्ट और थर्ड की बात करते हैं, थ्री कॉमन है, और फर्स्ट और थर्ड में बुक्स कॉमन है, ठीक है साहब। आपसे आर का कोड पूछा है कि भाई साहब आर का जो कोड है वो कितना है, तो आंसर जो दे के आओगे आर का जो कोड है बचा हुआ है वो दो है, करेक्ट आंसर आएगा बी ऑप्शन। ऐसे होगा, पूरी क्लास देख लीजिए एक बार, सही आंसर इसका आएगा बी ऑप्शन। तो ये सभी ने सही किया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। और अगला एग्जाम्पल आपके लिए बिल्कुल ऐसा ही है, फोर्टी नाइन, इसके बराबर ये है, इसके बराबर ये है, इसके बराबर ये है, तो ब्लू का कोड पूछा है। अब यार ब्लू का कोड अगर मैं देखा जाए तो ब्लू जो है इस वाले में उपस्थित है, ठीक है भाई। अब इस दोनों में क्या चीज़ कॉमन है, छः कॉमन है, ठीक है। सी इज डीप और सी लुक ब्लू, तो सी कॉमन है, सी को हटाओ, ठीक है साहब। और इसके बाद में अब फर्स्ट और थर्ड में एट कॉमन है, है ना। और फर्स्ट और स्काई इज ब्लू और स्काई इज ब्लू और लुक्स ब्लू, ब्लू कॉमन है, तो ब्लू का जो कोड है वो कितना है, एट है। करेक्ट आंसर आएगा एट। ऐसे होगा ये, पूरी क्लास देख लो एक बार। और अब अगला एग्जाम्पल आपके लिए दे रहा हूं मैं, और देखना चाहता हूं कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं। ये भी ऐसा ही है, बिल्कुल वैसे ही होगा।
बिल्कुल पहले की तरह होगा। यहां पर इसको ये कहा जाता है, ये कहा जाता है, ये कहा जाता है, तो डेंजरस भाई साहब तीसरे में दिख रहा है मुझे, है ना। तो एक काम करते हैं, पहले और दूसरे में क्या चीज कॉमन है? Who are you, you common है, यू को हटाइएगा पहले दूसरे में, और क्या चीज कॉमन है? फोर कॉमन है, सही है साहब। अब they are, इसमें दे कॉमन है, ठीक है, ठीक है। और यहां पर कॉमन कितना है, दोनों की अगर बात करें, इसमें और इसमें दे कॉमन है और एट फाइव फाइव कॉमन है, ठीक है साहब। अब फर्स्ट और थर्ड की बात करते हैं। फर्स्ट और थर्ड में क्या चीज कॉमन है? आर कॉमन है, ठीक है। और इन दोनों में क्या चीज कॉमन है अगर बात करें तो टू कॉमन है, ठीक है। इसमें भी आर कॉमन था, इसको हटा दिया, तो डेंजरस का जो कोड बचा है वो क्या बचा है? नाइन। तो करेक्ट आंसर आएगा नाइन। ऐसे होगा, पूरी क्लास देख लीजिएगा एक बार। जिन्होंने वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज वीडियो लाइक जरूर जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, प्रमोट करें। और आज हमारे ये 50 तक कंप्लीट हुए हैं, अगले 25 का वीडियो कल या परसों तक मैं आपके लिए डाल दूंगा, और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।